हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लौकी के कोफ्तों की रेसिपी लेकर आए हैं। आपको यदि हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। लौकी के कोफ्ते खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठा, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। चलिए तो हम लौकी के कोफ्ते बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये हमने एक लौकी ली है, इसको हम छील लेते हैं। ये मीडियम साइज़ की लौकी है और पतली है। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। हमारी लौकी में बीज नहीं है। हमने अपनी पूरी लौकी ग्रेट कर ली है। अब हम इसे हल्के हाथों से निचोड़ लेंगे और इसका थोड़ा-थोड़ा सा पानी निकाल लेंगे। लौकी को ज़्यादा हम नहीं निचोड़ेंगे। लौकी से जो पानी निकला है उसको आप जूस की तरह पी भी सकते हैं या फिर आप रोटी बनाने के लिए जो आटा गूँथें उसमें आप इस पानी को यूज़ कर सकते हैं। अब हम अपनी लौकी में एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हरा धनिया, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, आधा चम्मच चाट मसाला और बेसन डालेंगे। बेसन हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, जितनी ज़रूरत हमें होगी हम इसमें उतना बेसन थोड़ा-थोड़ा करके मिलाते जाएंगे। थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे। देखिए हमारे कोफ्तों का डो बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसके गोल-गोल कोफ्ते बनाएंगे। इसी तरह से हम सारे कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। यदि आपके कोफ्ते नहीं बन रहे तो थोड़ा सा बेसन आप इसमें और डाल लीजिए। इसी तरह से हम अपने सारे कोफ्ते बना लेंगे।
इधर हमने कढ़ाई में तेल होने के लिए, तेल गरम होने के लिए रख दिया था। एक एक करके हम अपने सारे कोफ्तों को डाल देंगे। जब हमारे kofte एक साइड से तल जाएंगे तब पलटकर हम इन्हें दूसरी साइड से तलेंगे। kofte बहुत सॉफ्ट होते हैं। जब ये एक साइड से तल जाएं तभी आप पलटकर इन्हें दूसरी साइड से तलिए और इन पर ज़्यादा कंछली ना लगाइए, नहीं तो ये टूट सकते हैं। ये देखिए हमारे कोफ्तों का बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। हमने अपने सारे kofte तल कर निकाल लिए हैं। कढ़ाई का एक्स्ट्रा तेल निकाल देंगे और इसमें हमने सिर्फ एक बड़ा चम्मच ऑयल रखा है। इसमें एक तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, आधा चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे।
मसालों को अच्छे से भून लेते हैं। ये दो प्याज हैं जिनको हमने मोटे-मोटे टुकड़ों में काट रखा है। दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच छः लहसुन की कलियां। सबको हम ग्राइंडर में डालकर इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। इधर हमारे मसाले भुन चुके हैं। इसमें हम अपने प्याज के पेस्ट को डाल देंगे और लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक हमारे प्याज का कच्चापन निकल ना जाए और प्याज का कलर हल्का गुलाबी ना हो जाए। देखिए हमारा प्याज अच्छे से भुन चुका है। ये हमने दो टमाटर की प्यूरी डाली है। इसको भी अच्छे से अपने प्याज, लहसुन, अदरक के पेस्ट में मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
ढककर गैस की फ्लेम लो करके पाँच मिनट के लिए इन्हें भून लेते हैं। देखिए, हमारे मसाले बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। मसालों से ऑयल अलग हो चुका है और इनमें एक बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे। इसको भी मसाले में मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें पानी डालेंगे। आपको लौकी के कोफ्तों की ग्रेवी जैसी रखनी हो, आप इसमें वैसे पानी डालिए। यहाँ पर हमने तकरीबन डेढ़ गिलास पानी डाला है। कोफ्ते भी पानी को काफ़ी सोख लेते हैं, इसलिए पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए। नमक डालिए, नमक हमने स्वाद के अनुसार डाला है। हमारी ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें अपने कोफ्ते एक एक करके रख देंगे। ढककर गैस की फ्लेम लो करके 10 मिनट के लिए हम अपने कोफ्तों को पकने देते हैं। 10 मिनट बाद चेक करते हैं। देखिए हमारे कोफ्ते नरम हो गए हैं और हमारे कोफ्तों की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। अब हम इसे सर्व कर रहे हैं। आपको हमारी ये कोफ्तों की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you.